कुछ ही दिनों पहले खबर आई थी कि कैसे रणबीर कपूर की film एनिमल Parineeti Chopra छोड़ चुकी है, क्योंकि रणबीर कपूर पर एक मनहूसियत चिपकी हुई है कि उनकी जितनी भी फिल्में हैं वो डिलेड रिलीज होती है। ब्रह्मास्त्र अब जाकर कंप्लीट हुई है, शेरशाह कब रिलीज होगी उसका भी अता पता नहीं है। इसी बीच रणबीर कपूर को अर्जुन रेड्डी film के डायरेक्टर संदीप वांगा रेड्डी ने अपनी आने वाली film एनिमल के लिए साइन किया था और लीड एक्ट्रेस के रूप में Parineeti Chopra थी। लेकिन Parineeti Chopra ने अब इस film को क्विट कर दिया है। हालांकि परिणीति ने रीजन ये दिया है कि उनकी जो डेट्स है वो क्लैश हो रही है, वो इम्तियाज अली की film चमकीला में काम कर रही है और इसीलिए वो रणबीर के साथ काम नहीं करेंगी। ऐसे में अब रणबीर को मिल गई है उनकी एक नई एक्ट्रेस और इस एक्ट्रेस का अभी मीडिया में काफ़ी बस है, क्योंकि इस एक्ट्रेस की पिछली film एक ब्लॉकबस्टर film रही। मैं बात कर रही हूँ पुष्पा film की लीड एक्ट्रेस श्रीवल्ली का रोल करने वाली Rashmika Mandana की। Rashmika Mandana पिछले कुछ समय से सुर्खियों में है। इसी बीच अब खबर आ रही है कि संदीप वांगा रेड्डी रणबीर कपूर के साथ परिणीति की जगह अब Rashmika Mandana को ले रहे हैं और Rashmika Mandana जल्द ही रणबीर के साथ इस film की शूटिंग शुरू करेगी। वैसे आपको बता दें कि ऑलरेडी Rashmika Mandana एक film कर रही है हिंदी की, सिद्धार्थ मल्होत्रा के साथ मिशन मजनू में वो नजर आने वाली है और वही film उनकी हिंदी film इंडस्ट्री में डेब्यू film होगी और उसके बाद कह सकते हैं कि वो रणबीर के साथ नजर आएगी। तो ये कहना गलत नहीं होगा कि आने वाले समय में Rashmika Mandana साउथ के साथ-साथ बॉलीवुड में भी एक बड़ा नाम होने वाली है।